Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। देखिए आज का बिल्ड है हमारा आई सेवन ट्वेल्थ जनरेशन के model number one two seven double zero processor के साथ में। इस प्रोसेसर के अगर स्पेसिफिकेशंस को चेक करें तो ये 12 कोर का प्रोसेसर है, जिसमें आपको दो तरह से कोर्स डिवाइड मिल रहे हैं। यहाँ पे जो 12 कोर हैं वो परफॉर्मेंस वाले 8 कोर हैं और इफिशियंस वाले 4 कोर हैं। नॉर्मली वर्क करोगे तो आपके चार कोर पे चलेगा, जब आप हैवी टास्क को चलोगे तो परफॉर्मेंस वाले कोर इस्तेमाल होंगे। इस तरह से ये कोर जो है ट्वेल्थ जनरेशन में डिवाइडेड है। थ्रेड्स की बात करें तो 20 थ्रेड्स आपको इसमें मिल रहे हैं। देखा जाए तो पावरफुल प्रोसेसर है, 12 कोर और 20 थ्रेड्स का ये प्रोसेसर है। मैक्सिमम टर्बो फ्रिक्वेंसी 4.90 गीगाहर्ट्ज़ की है, जो कि दो तरह से डिवाइड है। जो परफॉर्मेंस वाले कोर हैं उनके अलग तरह से टर्बो फ्रिक्वेंसी है और इफिशियंस वाले कोर की अलग फ्रिक्वेंसी है। यानी परफॉर्मेंस वाले 4.80 गीगाहर्ट्ज़ पे और इफिशियंस वाले 3.60 गीगाहर्ट्ज़ पे चलते हैं। बेस फ्रिक्वेंसी परफॉर्मेंस कोर की 2.10 गीगाहर्ट्ज़ और इफिशियंस कोर की 1.60 गीगाहर्ट्ज़ तक की है। कैश मेमोरी की बात करें 25 एमबी का स्मार्ट कैश मेमोरी इंटेल की ओर से आपको मिल जाता है। बेस पावर 65 वाट का और टर्बो पावर 100 वाट तक का है। एक सौ अट्ठाईस जीबी तक रैम आप लगा सकते हो। इसमें दो तरह के सेटअप बन जाएंगे, डी डी आर फाइव जो कि अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सपोर्ट करेगा और डी डी आर फोर जो कि बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सपोर्ट करेगा। इसके अलावा इसको ओवरक्लॉक आप नहीं कर पाओगे। इतनी फ्रिक्वेंसी यहाँ पे दिखाई गई है, इतनी फ्रिक्वेंसी तक आप मैक्सिमम सिस्टम का परफॉर्मेंस ले सकते हो। इंटेल की ओर से यूएचडी ग्राफिक देखने को मिल रहा है जो कि है 770 मॉडल। और अगर इस इंटरनल ग्राफिक की फ्रिक्वेंसी देखी जाए तो बेस फ्रिक्वेंसी है 300 मेगाहर्ट्ज़ की और डायनामिक फ्रिक्वेंसी है 1.5 गीगाहर्ट्ज़ की, यानी कि 1500 मेगाहर्ट्ज़ की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो यूएचडी ग्राफिक है वो भी दो तरह से इसकी फ्रिक्वेंसी आपको मिल जा रही है, मिनिमम और मैक्सिमम। पीसीआई 4.0 और 5.0 की कनेक्टिविटी सपोर्ट करता है। सॉकेट की बात करें तो एल जी सत्रह सॉकेट पर चलने वाला यह प्रोसेसर है। जब ये लॉन्च हुआ था तो तीन सौ उनतालीस डॉलर के आसपास इसकी प्राइसिंग थी। अगर आज का रेट ले लें तो अस्सी रुपये या उनासी रुपये के आसपास एक डॉलर की कीमत है और तीन सौ उनतालीस डॉलर को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो तकरीबन सत्ताईस हज़ार रुपये के आसपास इस प्रोसेसर की कीमत निकल के आ रही है, जो कि इंडियन रुपीज़ में है। और अभी आपको ऑनलाइन तीस हज़ार से बत्तीस हज़ार रुपये के बीच में बहुत सी वेबसाइटों पर मिल जाता है। अमेजोन की अगर बात करोगे तो वहाँ पे आपको बत्तीस हज़ार से कुछ पैसा ज़्यादा देना पड़ रहा है। एक बार ऑफलाइन ट्राई करोगे अगर इस प्रोसेसर के साथ अगर आपको बिल्ड करना है तो हो सकता है आपका पैसा और भी बच जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट पार्ट्स के लिए। तो देखिए इसमें आप लिक्विड कूलर का इस्तेमाल करिएगा, चाहे छोटा ही लगा लीजिए। प्राइसिंग की अगर बात करें तो पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपये के बीच में आपको बहुत सारे ब्रांड्स अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस और लुक के साथ में लिक्विड कूलर प्रोवाइड करा देते हैं। तो आज के बिल्ड में ना पाँच का ना दस का, साढ़े सात हज़ार रुपये का एक लिक्विड कूलर लगा लेंगे, जो कि आपको ऑनलाइन भी बहुत सारी वेबसाइटों पे आराम से मिल जाएगा। तो बजट रखते हैं लिक्विड कूलर का साढ़े सात हज़ार रुपये। देखते हैं नेक्स्ट पार्ट के लिए। तो नेक्स्ट पार्ट की बात करेंगे, मदरबोर्ड इस्तेमाल करेंगे। मदरबोर्ड एक ना ज़्यादा कॉस्टली ना ज़्यादा लोअर क्वालिटी का, एक मीडियम रेंज पे चलेंगे। मॉडल नंबर है इसका M S I pro B छः सौ साठ M A D D R four motherboard. System हमारा डी डी आर फोर बन रहा है इस प्रोसेसर के साथ में, इसीलिए D D R four motherboard लग रहा है। इस मदरबोर्ड में बहुत सारे मॉडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ जो लास्ट में यहाँ पे ए लिखा गया है, यहीं पे आपको ई वाला भी मदरबोर्ड बहुत सारे मिल जाएंगे।
और साथ ही साथ आपको जी वाला भी सीरीज वाला एक मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा मॉडल्स आते हैं। सब में जो लास्ट का डिस्प्ले पोर्ट है और कनेक्टिविटी कुछ ना कुछ डिफरेंस आपको मिल जाता है देखने को। इस मदरबोर्ड की अगर कुछ खास बात देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोर्ट्स तो आपको यूएसबी के बहुत सारे मिल ही रहे हैं, जो कि अलग अलग 3.2 जनरेशन 1 और 2 के भी दो दो पोर्ट्स हैं। 2.50 गीगाहर्ट्ज़ की लैन का पोर्ट है। साथ ही साथ चार डिस्प्ले आप लगा सकते हो इस मदरबोर्ड के थ्रू बगैर किसी ग्राफिक कार्ड को लगाए, दो एचडीएमआई और दो डिस्प्ले पोर्ट के थ्रू। यानी कि अगर आपको चार डिस्प्ले लगानी है वो भी एचडीएमआई पोर्ट के साथ में, तो आप एक काम कर सकते हो, दो कनेक्टर ले लो D P to H D M I, तो आप चार एच डी एम आई का यहाँ पर पोर्ट्स आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे। और साथ ही साथ आप मल्टीपल डिस्प्ले पे अपना वर्क भी कर पाओगे इस मदरबोर्ड को यूज़ करके। प्रोसेसर तो आपका तगड़ा है ही, साथ ही साथ अगर इस प्रोसेसर के अलावा अगर आप आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन इस्तेमाल करते हो या फिर I three twelfth generation भी अगर इसमें लगा लेते हो तो पूरा सेटअप आपका बहुत ही कम बजट में मिल जाएगा। डिस्प्ले की आउटपुट लेनी है, चार डिस्प्ले कनेक्ट करनी है, तो अगर आपका बजट बहुत ही कम है तो I three twelve generation भी इसके साथ पेयर कर सकते हो। मदरबोर्ड काफ़ी बढ़िया है। देखते हैं इसके और स्पेसिफिकेशंस, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस मदरबोर्ड में आप I nine तक के प्रोसेसर सपोर्ट करा सकते हो। एल जी सत्रह सौ सॉकेट पे चलने वाला है। चार रैम के स्लॉट मिलते हैं, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक रैम आप इसमें लगा सकते हो। मैक्सिमम एम डॉट टू के स्लॉट मिल रहे हैं दो, डिस्प्ले वाले पोर्ट दो हैं, एच डी एम आई वाले दो पोर्ट्स हैं और लैन का पोर्ट है two point five G B per second वाला। तो इस तरह से ये कुछ मेन मेन स्पेसिफिकेशंस थे। प्राइसिंग की बात करें तेरह हज़ार रुपये के आसपास आपको ये आराम से मिल जाएगा। अमेजोन की प्राइसिंग ली जाए, अमेजोन पे चार तरह के यहाँ पे मॉडल आपको मिल जा रहे हैं। जो लास्ट में ए है इसकी जगह ई वाला मॉडल मिलेगा, वो आपको साढ़े बारह हज़ार रुपये के आसपास दिख रहा है। और जो जी वाला मॉडल है वो साढ़े तेरह हज़ार रुपये के आसपास है। और इसमें एक सेम मॉडल ऐसा ही है, लेकिन वो आपको वाईफाई और ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के साथ आ रहा है, वो आपको सोलह हज़ार रुपये के आसपास मिल रहा है। तो ये वाला ना ज़्यादा महंगा है ना ज़्यादा सस्ता है, सही है मदरबोर्ड और अच्छे फीचर्स के साथ में आपको मिल जाता है। तो इस तरह से जो है ओवरऑल अच्छा मदरबोर्ड है। देखते हैं नेक्स्ट पार्ट के लिए। तो देखिए D D R four RAM लगाएंगे बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी की, जो कि सोलह जी बी आज के बिल्ड में इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं, देख सकते हैं आप अमेजोन के, जो कि आज ही लिए गए हैं। और देख सकते हैं आप तीन हज़ार नौ सौ उनासी, लगभग चार हज़ार रुपये के आसपास आपको D D R four RAM मिल रही है सोलह जी बी की, बहुत सारे ब्रांड्स की। N V M E generation four का इस्तेमाल करेंगे। देखिए पाँच सौ जी बी का एक है N V M E generation four का, जो कि छः हज़ार एक सौ अट्ठानवे का मिल रहा है। और एक देखिए वन टी बी का है जनरेशन फोर पे चलने वाला, पाँच हज़ार एक सौ पचास मेगाबाइट पर सेकेंड की स्पीड के साथ में आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये में ये मिल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छी डील हो सकती है जनरेशन फोर की एन वी एम ई, वो भी वन टी बी वाली। एक और देखिए यहाँ पे मॉडल दिया गया, दिया गया है सीगेज ब्रांड की ओर से आने वाला, पाँच सौ जी बी की स्टोरेज है, लेकिन ये यहाँ पे नौ हज़ार रुपये आपको खर्च करने पड़ रहे हैं। ये भी जनरेशन फोर है, बस स्पीड थोड़ी इसमें सात हज़ार मेगाबाइट पर सेकेंड की मिल रही है। तो आज के बिल्ड में इसी वाली एन वी एम ई को लगा लेते हैं जनरेशन फोर वाली का। आप यहाँ पे देख सकते हो एक बार फिर से आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये इसका एम आर पी है। तो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट के लिए। नेक्स्ट पार्ट की अगर बात करें तो साढ़े छः सौ वाट एस एम पी एस का प्रयोग करेंगे। अलग अलग ब्रांड्स यहाँ पे मिल जाते हैं आपको। एटी प्लस सर्टिफिकेशन के साथ आने वाला कोई ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है, कोई गोल्ड सर्टिफाइड है, मिल जाती हैं। यहाँ देख सकते हैं आप कुछ और यहाँ पे देखिए साढ़े छः सौ वाट की एक थर्मल टेक की यहाँ पे दिख रही है तीन हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये की। और सिल्वर स्टोन की साढ़े छः सौ वाट की यहाँ पे ब्रॉन्ज सर्टिफाइड एटी प्लस सर्टिफिकेशन के साथ आने वाली चार हज़ार रुपये के आसपास है। और एक एम एस I का है जो कि आपको सात हज़ार से ऊपर का मिल रहा है। तो इस तरह से अलग अलग ब्रांड्स अलग अलग रेट में आपको दे रहे हैं। अगर सही से आपको अच्छी पावर सप्लाई लेनी है तो चार हज़ार रुपये के आसपास अगर इन्वेस्ट करोगे तो बहुत सारी पावर सप्लाई आपको मिल जाती है। इसी प्रकार अगर आर जी बी कैबिनेट की बात करें तो बहुत सारे मॉडल्स आपको ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाएंगे। अगर ऑनलाइन ले रहे हैं, जो भी अच्छी डील हो, आप अपनी सुविधा अनुसार जो है ले सकते हो आरजीबी कैबिनेट के लिए। बजट की बात करें, आज के बिल्ड में हम पैंतीस सौ रुपये खर्च करेंगे एक आरजीबी कैबिनेट के लिए। अब देख लेते हैं टोटल ओवरऑल हमारा i7 twelfth generation के साथ कितने का बिल्ड बैठ रहा है। देखिए प्रोसेसर ही है जिसकी कीमत आ रही है इकतीस हज़ार रुपये के आसपास। फिर इसमें लिक्विड कूलर की भी आवश्यकता पड़ती है जिसकी कीमत है साढ़े सात हज़ार रुपये। तो दो पार्ट्स अगर आप लगाओगे तो अड़तीस हज़ार, साढ़े अड़तीस हज़ार तो वैसे ही जा रहा है बजट। और D D R four motherboard की बात करें तो मदरबोर्ड काफ़ी बेहतर है जो तेरह हज़ार रुपये में मिल रहा है। सोलह जी बी रैम का भी प्राइस सही है चार हज़ार रुपये के आसपास। वन टी बी जनरेशन फोर की एक एन वी एम ई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये की, ये भी ठीक ठाक रेट में मिल रही है। पावर सप्लाई है साढ़े छः सौ वाट की एटी प्लस सर्टिफिकेशन के साथ आने वाली चार हज़ार रुपये की। आर जी बी कैबिनेट है पैंतीस सौ रुपये की। टोटल आपके सात पार्ट इस्तेमाल हो रहे हैं, इकहत्तर हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये ये खर्च हुए आपके और काफ़ी बेहतर आपका सिस्टम बिल्ड हो रहा है। तो इस प्राइस रेंज में बहुत सारे आपके सिस्टम बन सकते हैं, काफ़ी अच्छे ग्राफिक कार्ड भी लग सकते हैं और भी बहुत सारे प्रोसेसर्स का इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन कुछ लोगों की चॉइस ही होगी i7 twelve generation के साथ में। तो अगर आप i7 twelve generation के साथ बिल्ड करते हैं तो इस तरह का आपके पास बजट होना चाहिए। अगर इसमें कुछ बजट को कट करने की बात करें तो अगर आप इतना हैवी प्रोसेसर लगा रहे हैं तो फिर बजट कट करोगे तो आपको स्पीड में मज़ा नहीं आने वाला है। जैसे कि मदरबोर्ड का बजट तो आप कट करने की सोचना मत, क्योंकि फिर आपकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी। अगर सात हज़ार वाला मदरबोर्ड लगा लोगे तो आपका फ़ायदा क्या है i seven twelve generation processor के साथ में बिल्ड करने का। लिक्विड कूलर जरूर अगर आप अभी आपके पास पैसा ना हो तो आप इसको आप हटा दोगे तो साढ़े सात हज़ार रुपये ये कम हो जाएगा आपका पैसा। और one T B N V M E की जगह पाँच सौ G B N V M E का प्रयोग कर सकते हो। इसके अलावा और कुछ ज़्यादा इसमें रिड्यूस करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो भी i7 twelve generation के साथ बिल्ड करेंगे उनके पास जाहिर सी बात है कि बजट जो है होगा ही। तो फ्रेंड्स अलग अलग प्रोसेसर के साथ में हमारे बिल्ड आते रहते हैं। आज का बिल्ड है हमारा i7 twelve generation model number one two seven double zero processor के साथ में हैं और किसी बिल्ड के साथ में ख्याल रखें अपना। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।